यह बैटरी ओपरेटिड है और यह इजी ली पॉर्टेबल है यह हमें कुछ इस तरह के पेपर बॉक्स कार्ड बॉक्स में लिक मिलता है और यह क्लेम करता है इसके साथ हमें मिलता है यह क्लेनिंग ब्रश जिससे हम इसको क्लेन कर सकते हैं और यहां पर हमें कुछ टिप्स दिए हैं हमें इसको कैसे यूज करना है फर्स्ट हमें अपने फेस को क्लेन करना है फिर मोश्चराइज करना है ट्रिमर को स्वीच ओन करने के बाद हमें जहां से हमें हेर्स रिमूव करने हैं वहां से हमें स्किन को टाइट प्रेस करना है और ट्रिमर की टिप को वहां पर रखना है और जो टिप है वो फ्लैट होन के बाद हमें सिरोना पॉस्ट वैक्स एंड शेव जल को लगाना है ताकि हमारा ट्रिम्ड एरिया स्मूथ हो जाए अपिस से अपने आईब्रो भी ट्रिम लब्र कर सकते हैं और आप इससे अपने फेशल एर्स को भी लिमूफ कर सकते हैं इसके लिए हमें डूरसल की ट्रिपल ए बैटरी ही यूज़ करनी है तो चलिए फ्रेंड्स हम इसको देखते हैं और फ्रेंड्स इसका MRP है 5.99 पर यह आपको इजिली डिसकाउंट पे परपल अमेजन फिलिपकार्ट सब पर एविलिबल हो जाएगा फ्रेंड्स हमें यह कुछ इस तरह एके जूट बॉक में मिलता है इस पे यह आपे इनका ब्रैंड का टैग भी सिरोना कि यह हमें इस तरह से पैन शेप में मिलता है यहां पे लिखा हुआ है सिरोना यह इसका स्विच्च है ओन ओफ करने के लिए आप इसको ऊपर करेंगे यह ओन हो जाएगा नीचे करेंगे यह ओफ हो जाएगा यह इसकी कैप है यह यहां पे इसको फ्लैट टिप है तो चलिए फ्रेंड्स हम इसको यूज़ करके देखते हैं फर्स्ट हम इसको पहले ऐसे ही चला के देखते हैं आप इसकी आवाज सुन सकते हैं इसको हम यूज़ करके देखते हैं वैसे यह ट्रिमर हमारी आइब्रो के लिए है पर हम इसको फेशल हेर के लिए भी यूज़ कर सकते हैं काईस देखिए यह मेरे हाथ पर चुटे चुटे बाल है हम यह इसको यूज़ करके देखते हैं काईस देखते हैं इसका noise ज्यादा नहीं है see friends you can see मैंने यहां से hair remove किया और friends हम इसको ऊपर से rotate करके इसको यहां से open भी कर सकते हैं और यहां पर आपके hairs collect हो जाते हैं इसको आप अच्छे से brush की help से remove hairs को हटा सकते हैं आपको इसके साथ brush मिलती है आप इसको अच्छे से clean कर सकते हैं और use करने के बाद हमेशा आपको इसको clean करके ही रखना है आप इसको अपने साथ कहीं भी लेके जा सकते हैं और एकदम से आप इसको use कर सकते हैं कभी भी किसी भी टाइम पर अब आपको बार बार पारलर जाने के जरूरत ने है और अपर lips और जो इससे अपने eyebrow को perfectly trim कर सकते हैं वो घर पर ही eyebrow भी कर सकते हैं लेकिन इसके लिए हमें practice चाहिए अधरवाइज आईब्रो में cut लग सकता है इसके लिए आप यह भी कर सकते हैं कि आप पहले अपने eyebrow को पैंसिल से शेप कर लें जहाँ पर आपने पैंसिल से शेप किया आप उसकी बिलकुल लाइन के साथ साथ ही आप अपने आइब्रो को ट्रिम करें थेंक यू फ्रेंड्स पर वाचिंग दे वीडियो